ये गाईज वेलकम बैक टू मैं नीव व्लोग और आपको थम्ने देखके पाता चलग यह होगा कि हम कहां जा रहे हैं फिर यहां पर हम दूसरे होटल में आ जाते हैं जहां मेरे दोस्त ने हमको मेगी पार्टी दिया फिर यहां पर हम कुछ दिर खाने के बाल फिर निकल जात हैं अपने मंदिर ब्लॉग के लिए तो गाई हम रास्ते में यहां पर जा रहे थे फिर यहां पर लोकेशन हमको बहुत ही अच्छा लगा जिससे आप देख सकते हैं यह लोकेशन कितना बढ़ियां लग रहा है तो गैश फानली हम इस मंदिर के पहुंच आते हैं और सामने आप मंदिर को देख सकते हैं और यह है राजवाड़े का जो में पार्ट होता है वो पत्व यह राजवाड़े का में पार्ट है पर यह हम राजवाड़े के बार बार इसको वीडियो बना लेते हैं फिर हम यहा है जो मतलब बहुत ही पुराना हो चुक है फिर भी यह बढ़ियां लग रहा है और यहां पे गार्ड्स师 से पुछे तो अंदर जाने के लाव नहीं ता फिर यहां पर हम पहुँच आते हैं इस रजवाड़े के मतलब भूआइंग कर धी दो हम भी उसमें बूआइंग करना इस्टार्ड कर देते हैं और आप इस तालाप्तु सकते हैं मत्लाप बहुत ही साफ है मतलब इस मेंझा जाता गंदा भी नहीं है और यह बहुत ही अच्छा लग रहा था फिर यहां पर आगर बढ़ते हैं और यहां पे हम बहुत घूमते फिरते हैं और गाईज़ आप यहां पे इस जर्रे को देख सकते हैं जो बहुत ही पूरा मतलबाद से 100 साल पहले यह बनाए गया था और देख सकते हैं कि अभी भी कितना बढ़िया लग रहा है और सामने आप इस मंदिर को देख सकते हैं जो इस रजवाड़े के अंदर बनाई गया है जो अंदर से दिखने में बहुत ही खुबसरत लगता है पर यहाँ पर इस मंदिर के अंदर सब को जाने का इलाओ नहीं होता है फिर यहाँ पर फोड़ी ब्लॉइंग करते हैं और यहाँ से हम निकल जाते हैं तो यह रजवाड़े का सबसे में पार्ट है जहाँ पर इसके अंदर में इसके अंदर जाने का रास्ता होता है जो यहां से एक सुरंग जाता है जो रजवाड़े के में गिर्ट तक निकलता है मतलब यहां पर जो गाड़ थे वो इसके अंदर जाने के लाउ नहीं कर रहे थे क्योंकि यहां पर मतलब साफों पैसे कुछ रहते हैं इसलिए वो मना कर रहे थे कि इसके अंदर जाना के लाओ नहीं है फिर हम लोग इसके बार-बार ही मतलब ब्लॉइंग करके यहां से निकल जाते हैं तो आपको कैसा बीडियो लगा हमें कमेंट करके जरूर बताएं